Friends, welcome to my channel. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ punjabi thali, जो कि अपने आप में बहुत ही फेमस थाली होती है और मोस्टली लोगों को punjabi thali बहुत ही पसंद होता है। तो इसमें मैंने कुछ अलग बहुत ही फेमस डिशेस जो पंजाब की होती हैं उनको ऐड किया है। तो ये है दाल मखनी, जो कि पंजाब की एक बहुत ही फेमस डिश है। इसके साथ ही मैंने बनाया था आलू गाजर और मटर की सूखी सी सब्जी, और ये है हमारा पनीर टिक्का, और फिर ये है jeera rice. इसके साथ ही मैंने थोड़ा सा सैलड ऐड किया था, और फिर ये आ गया हमारा butter nan, जो कि बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही टेस्टी बना था। और इसके साथ ही गुलाब जामुन और ये लस्सी। बिना लस्सी के पंजाब की थाली पूरी नहीं होती। तो चलिए देखते हैं इसकी recipe. तो यहाँ पर मैंने करीब डेढ़ सौ ग्राम ये काले उड़द थे, जिनको कि मैंने अच्छे से धोकर सोक कर लिया था। उसके साथ ही मैंने दो चम्मच चना दाल और चार चम्मच के करीब राजमा ऐड किया था। तो इसको मैंने रात भर सोक कर लिया है। तो अब हम इसको पहले प्रेशर कुक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर में दाल को ऐड कर दिया। इसके साथ ही मैं यहाँ पे गर्म पानी ऐड कर रही हूँ और एक प्याज को ऐसे बीच से चीरा लगा के इसको डाल दिया है। और फिर ये दो टमाटर हैं, इनको इनकी भी मैंने जो जड़ है उसको निकाल के और फिर उसको बीच से चीरा लगा के इसको ऐड कर देंगे। इसके साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है नमक, तेज़पत्ता और दालचीनी। तो बस प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसको मीडियम फ्लेम पे पाँच सीटी आने तक कुक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है और यहाँ पर मैं दो चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो दाल मखनी को तेल में भी बना सकते हैं, बट घी में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा ऐड किया है, थोड़ा सा हींग। तो बस इसको भून लेंगे थोड़ा सा। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो छोटे प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया था, तो उसको यहाँ पर ऐड कर देंगे और अच्छे से भूनेंगे जबकि प्याज जो है एकदम अच्छा सा गोल्डन फ्राई कलर तक आ जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का एक एक साथ ही पेस्ट बना के रख लिया था। तो उसी पेस्ट में से मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच के करीब अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट ऐड किया है। इसके बाद जो हमने टमाटर और प्याज जो दाल के साथ बॉईल किया था उसका पीस के प्यूरी बना लिया है, तो उस प्यूरी को इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे मखनी का टेस्ट जो है एकदम restaurant स्टाइल आता है, तो उसको स्किप ना करें। तो बस इसको अच्छे से भुनेंगे जब तक कि ये साइड से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। तो अब कुछ इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं।
इसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बटर ऐड किया है। यहाँ पर बटर ऐड करना बहुत ज़रूरी है, इससे ग्रेवी का टेस्ट जो है बहुत इन्हेंस हो जाता है। और उसके बाद जो हमने दाल जो बॉईल करके रखा था उसको इसमें ऐड कर देंगे। तो दाल मखनी में हमें कोई ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने हैं, बस सिंपल से ही कुछ मसाले ऐड करने हैं जिससे कि दाल का जो टेस्ट है वो छिपे ना और मसाले जो है दाल के टेस्ट को छिपा ना ले, इसलिए हमें इसमें मसाले कम ऐड करने हैं। उसके बाद मैंने ऐसे कसूरी मेथी को हाथों से रब करके ऐड कर दिया था और एक चम्मच गरम मसाला। बस अब इसको ढककर अच्छे से कुक होने देंगे। इसके बाद मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है। नमक ध्यान से ऐड करें क्योंकि हमने पहले भी नमक ऐड किया था। तो बस इसको अच्छे से मीडियम लो फ्लेम पे कुक होने देंगे। फिर मैंने यहाँ पे थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड की है और फिर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर एक चम्मच के करीब मैंने क्रीम ऐड किया है। तो बस ये हमारी restaurant स्टाइल दाल मखनी जो है वो बन के रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो चलिए अब अपना पनीर टिक्का बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने करीब डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिया है और एक कैप्सिकम और एक टमाटो है। टमाटो के मैंने अंदर के सारे बीज निकाल कर उसको चॉप कर लिया है क्यूब्स में। उसके बाद मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, एक चम्मच गोलकी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला और फिर एक चम्मच चाट मसाला ऐड किया है, नमक, इसके साथ ही थोड़ा सा तेल डालेंगे इसमें और हाथों से ऐसे रब करके थोड़ी सी कसूरी मेथी और दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे दही ऐड किया था। और फिर मैंने मैं यहाँ पे दो चम्मच रोस्टेड बेसन ऐड कर रही हूँ और बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारे टिक्का का मैरिनेशन जो है वो रेडी हो चुका है। तो इसको दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो चलिए दस मिनट बाद हम अपने टिक्के को पहले फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रख के उसमें तेल गरम किया है और जो हमने मैरिनेटेड करके पनीर, कैप्सिकम और टमाटो रखा था उसको इसमें ऐड कर देंगे और फिर अच्छे से भून लेंगे। तो बस ये देखिए हमारा टिक्का फ्राई हो गया है। आप इसको चाहें तो ऐसे भी स्टार्टर के रूप में सर्व कर सकती हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस इसको हम निकाल लेंगे और अब टिक्के का ग्रेवी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा ऐड किया है। उसके बाद एक प्याज को ऐसे फाइनली चॉप करके ऐड किया है। इसके बाद जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसमें से मैंने यहाँ पर करीब डेढ़ चम्मच उस पेस्ट को ऐड किया है। इसके बाद मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ।
धनिया पाउडर एक चम्मच के करीब, एक चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गोल की पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और फिर एक टमाटर की, एक बड़े टमाटर मैंने लिया था, उसकी प्यूरी बना ली है, तो उसको यहाँ पर ऐड कर देंगे। और जो मैरिनेशन का जो मैरिनेशन का मसाला बचा था उसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो बस इसको अच्छे से भून लेंगे, जैसे कि ऑयल ना रिलीज ऑयल रिलीज़ हो जाए जब तक। इसके बाद मैं यहाँ पर नमक ऐड कर दी हूँ और फिर मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी मैं सारी चीज़ों में गर्म ही ऐड कर रही हूँ, इससे हमारा कुकिंग टाइम जो है वो कम हो जाता है, हमारे ग्रेवी में जल्दी बॉयल आ जाता है और हमारा टाइम भी बचता है। तो बस इसमें पर जो हमने पनीर फ्राई करके रखा था उसको ऐड कर देंगे और फिर मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो बस ये देखिए हमारा लाजवाब सा पनीर टिक्का भी तैयार हो चुका है। तो चलिए अब अपनी आलू गाजर और मटर की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने फिर से एक पैन लिया है, उसमें तेल डाला है एक चम्मच और एक चम्मच जीरा ऐड किया है। उसके बाद मैंने एक प्याज को छोटा छोटा चॉप करके ऐड किया है। फिर अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है और फिर ऐसे आलू और गाजर को चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। आप अपने हिसाब से किसी भी शेप में कट सक कट कर सकते हैं। मैंने आलू को यहाँ पे क्यूब्स में और गाजर को ऐसे थोड़े से ऐसे लंबे लंबे शेप में कट किया है। तो बस इसको अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ और फिर यहाँ पर मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और एक आ, एक चम्मच के करीब ब्लैक पेपर पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। मिला देंगे इन सब चीज़ों को। बहुत ही सिंपल सी सब्ज़ी है लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके बाद मैंने यहाँ पर फ्रोज़न मटर ऐड किया था और फिर उसको भून लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और फिर इसको ढककर अच्छे से कुक होने देंगे। जब तक कि सब्ज़ी एकदम अच्छे से पक ना जाए तब तक हम इसको कुक होने देंगे। तो बस हरे धनिया से इसको गार्निश कर देंगे। तो ये देखिए हमारी आलू गाजर और मटर की सब्ज़ी भी बनके एकदम तैयार हो चुकी है। तो अब हम अपना jeera rice बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कुकर रखा है, इसमें मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी ऐड किया है और फिर मैंने इसमें यहाँ पर एक चम्मच जीरा ऐड किया है। और यहाँ पर मैंने एक कप बासमती चावल लिया था, जिसको कि मैंने धोकर पंद्रह मिनट के लिए सोक कर लिया था। तो बस उसके पानी को डिस्कार्ड करके चावल को इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाला है और जिस कप से मैंने चावल धो एक कप चावल लिया था उसी कप से मैं यहाँ पे दो कप पानी ऐड कर रही हूँ। बस कुकर का ढक्कन लगाकर दो विसल आने तक इसको कुक कर लेंगे। तो अब हम अपने नन का आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया था, जिसमें मैंने एक चम्मच नमक और एक चम्मच तेल ऐड किया था। अब मैं दो चम्मच यहाँ पे दही ऐड कर रही हूँ। फिर इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे।
और फिर ये मैंने एक चम्मच फ्रूट सॉल्ट लिया था, आप चाहें तो यहाँ पे खाने वाला सोडा भी ऐड कर सकते हैं। तो फिर इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से गूँध लेंगे। एकदम सॉफ्ट डो जो है नान के लिए हम यहाँ पर रेडी करेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पे ऑयल डाल के मैंने इसे चिकना कर लिया था। तो ये देखिए हमारा नान का डो है जो है रेडी हो गया है। तो इसको ढककर करीब एक घ एक से डेढ़ घंटे के लिए फूलने के लिए इसको छोड़ देंगे। तो एक डेढ़ घंटे के बाद इसमें से मैंने एक छोटा सा आटा का पोर्शन लिया है और इसको ऐसे हाथों पे गोल कर करके एक हम ऐसे पेड़े जैसा बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस अपने नन को यहाँ पर बेल लेते हैं। तो थोड़ा सा सूखे आटे से इसको डस्टिंग कर लेंगे आटे की, और फिर आप जिस शेप में चाहें उस शेप में इसको बेल लीजिए। ध्यान रहे कि ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है, ना ही ज़्यादा थिक रखना है। तो बस ये देखिए हमारा नन जो है बेल के तैयार हो गया। ऊपर से तो बस ऊपर से इसमें मंगरेल डाल के इसमें चिपका लेंगे और फिर एक साइड अच्छे से पानी लगाएंगे जिससे कि हमारा नन जो है तवे पे अच्छे से चिपक जाए। तो हमें नन को बनाने के लिए एक लोहे का तवा लेना है, उसको अच्छे से गर्म कर लेना है और फिर जिस साइड हमने पानी लगाया था उसी साइड से हमको नन को तवे पे चिपका देना है और फिर अच्छे से कुक होने देना है। तो बस ये देखिए कितना अच्छा कुक हो गया है। लग रहा है ना कि हमने इसे तंदूर में कुक किया है। तो बस दूसरी साइड से भी ऐसे गैस पे पलट पलट के इसको अच्छे से कुक कर लेंगे, अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारा एकदम restaurant स्टाइल butter naan जो है बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम इस पर बटर लगा लेंगे। तो बस इस पर बटर लगा लेंगे, बन गया ये हमारा butter nan. तो चलिए अब अपनी थाली सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए इतनी डिलीशियस सी punjabi thali और कितनी आसान है, कितनी आसानी से हमने इसे बनाया है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। आपको recipe अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching.